हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं क्लास-9 का CHAPTER-7 DIVERSITY IN LIVING ORGANISMS। ये लेसन हम पढ़ेंगे। पहले इस लेसन का इंट्रोडक्शन आपको बता दूँ, ये लेसन पढ़ने की क्या ज़रूरत है और हमने क्यों पढ़ा है कि DIVERSITY IN LIVING ORGANISMS, यानी कि जीवों में जो, अ, DIVERSITY होती है, ऑर्गेनिजम्स में जो DIVERSITY होती है, उसके बारे में स्टडी की क्या ज़रूरत पड़ी है। अगर आप अपने आप को कंपेयर करोगे अपने फ्रेंड से या फिर आप कंपेयर करोगे किसी आपके क्लासमेट से, तो आपने देखा होगा कि आपका, आपके और आपके फ्रेंड में क्या सिमिलरिटीज़ है, क्या डिसिमिलरिटीज़ है। हो सकता है आप दोनों की लंबाई एक समान होगी या फिर आपके जो फेस कट है, आपका फेस स्ट्रक्चर है, और क्या आपके फ्रेंड के फेस स्ट्रक्चर के समान होता है? तो आप हो सकता है कि कई मैटर में आप लोग समान होंगे, जैसे कि आप देखा जाए तो आप दोनों, अ, ह्यूमन बीइंग है, दोनों के पास दो हाथे हैं, दो पैर हैं, तो इस तरह से आप में काफ़ी सिमिलरिटीज़ है। लेकिन अगर एक कंपेयर किया जाए एक, अ, गाय और एक बंदर के बीच में, तो आपको क्या समानताएँ दिखेगी? क्या तो आपने यहाँ तक कि गाय में भी सुना होगा, गाय की भी कई किस्में होती है, आपने देसी गाय देखी सुना होगा, जर्सी गाय है, तो आपने दोनों बिल्कुल एक जैसी दिखती है। अब क्या आप देसी गाय के झुंड में जर्सी गाय को पहचान लोगे? और अगर पहचानोगे तो किस बेसिस पे पहचानोगे? अब आप लोगों को ये तय करना है कि कौन से जो ऐसे खास लक्षण होते हैं जो, अ, ऑर्गेनिजम्स को एक DIVERSITY एक दूसरे से अलग बनाते हैं और किन, अ, आधार पे हमें उनका क्लासिफिकेशन करना होगा, उसी के लिए हम इस लेसन को पढ़ते हैं। तो यहाँ पर इस लेसन को स्टार्ट करती हूँ और बताती हूँ आपको कि हमें क्या-क्या करना है। तो सबसे पहले आ जाता है क्लासिफिकेशन का जो आधार है, वर्गीकरण का आधार क्या है। सबसे पहले, अ, जो, अ, साइंस जो है, साइंस में क्या हुआ था, ऑर्गेनिजम्स को ग्रुप में और सब ग्रुप में, अ, basis, on the basis of similarities और डिसिमिलरिटीज पे उन्हें, अ, क्लासिफाई किया गया था। और ये करने वाले पहले थे अरिस्टोटल। अरिस्टोटल ने सबसे पहली बार, अ, इसे, अ, अ, ग्रुप में बांटा था। और किस तरह से ग्रुप में बांटा था, तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ग्रुप बनाया था कि कुछ ऐसे एनिमल्स जो क्या होता है, अ, उनके हैबिटेट के आधार पे, तो उनका जो, अ, जो ग्रुप करने का तरीका था वो हैबिटेट था। तो हैबिटेट में क्या होता था, कुछ एनिमल जो होते हैं लैंड पे रहते हैं, कुछ वाटर में रहते हैं और कुछ एयर में रहते हैं। इस आधार पे उन्होंने क्लासिफाइड किया। लेकिन आगे चल के जो प्रॉब्लम हुई कि लैंड पे रहने वाले जो एनिमल्स हैं क्या सभी एक जैसे होते हैं? अगर बोला जाए गाय और बंदर को देखो, ह्यूमन को देखो, तो इनमें काफ़ी डिसिमिलरिटीज होती है। तो ये आधार, अ, आगे चल के फिर चेंज किया गया और आगे चल के देखते हैं क्या हुआ था। तो आगे जो आधार बनाया गया था, अ, इनका, तो आगे चल के जब एरिस्टोटल का जो क्लासिफिकेशन था, क्योंकि अब ये सही नहीं माना गया क्योंकि कई कई सारे एग्जाम्पल ऐसे भी हैं, जैसे कोरल है जो कि वो भी समुद्र में रहता है, वेल है, ऑक्टोपस है, स्टारफिश और शार्क, ये कई सारे मायने में एक दूसरे से काफी अलग है और इन सभी को एकमात्र समानता इनका सिर्फ हैबिटेट के आधार पे आप अगर क्लासिफिकेशन करते हो तो इस आ, में बांटना ठीक नहीं था। तो इसलिए अब यहाँ पे डिसीजन करना बहुत मुश्किल हो गया था कि किन चीजों के आधार पर इनका क्लासिफिकेशन किया जाए। तो यहाँ पर आगे क्लासिफिकेशन हुआ, क्लासिफिकेशन एंड इवोल्यूशन की बात करेंगे तो यहाँ पर क्या हुआ था कि जब क्लासिफिकेशन हुई थी तो क्लासिफिकेशन में इनका यहाँ पर classification and evolution, so time, time के साथ यहाँ पे कहा गया था, चार्ल्स डार्विन ने कहा था और इन्होंने अपने जो उनकी फर्स्ट बुक थी उसका नाम था origin of origin of species, इसमें उन्होंने इसके बारे में लिखा भी था कि आ, समय के साथ साथ क्या होता है कि जो पहले वाले जो टर्म थे उन्हें आ, जो उसका नाम उन्होंने प्रिमिटिव दिया था। चार्ल्स डार्विन ने पहली आइडिया दिया एवोल्यूशन का और इसे अपनी famous book the origin of, इसका बुक का नाम है द ओरिजिन ऑफ, इस बुक में उन्होंने लिखा भी था कि ऑर्गेनिज्म जो एनिशियंट बॉडी है, मतलब आ, वो चेंज जो समय के साथ बदल गए, तो उन्होंने उसका नाम दिया प्रिमिटिव। जो समय के साथ चेंज हो जाते हैं तो पहले वाले का नाम प्रिमिटिव और जो समय के साथ चेंज हो गए यानी कि उसने कुछ अक्वायर कर लिया कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक को, तो उस वो हो गए, उनका नाम हो गया एडवांस और हायर ऑर्गेनिजम्स, उसका नाम उन्होंने कुछ इस तरह से दिया। DEVERSITY, ये जो टर्म यूज की गई थी वो वेरियस यहाँ पर बहुत तरह की फील्ड में इनका अलग-अलग DEVERSITY देखी गई थी। सो, ऐसे लाइफ फॉर्म जो डिपेंड करते हैं एक दूसरे पर एनवायरनमेंट में, तो रिजल्ट इनका क्या हुआ कि एक स्टेबल कम्युनिटी के अंदर उनको रखा गया। जैसे मैन की बात करेंगे तो मैन भी पार्ट है इस बायोडाइवर्सिटी का। So is estimated that there is about, यहाँ पर एस्टिमेट किया गया कि टेन थाउजेंड स्पीसीज, सॉरी वन यहाँ पर million species of this planet we know about. हमने सिर्फ कितना जाना, सिर्फ इतनी स्पीसीज को जाना। यहाँ देखोगे तो कितना है, ट्वेंटी लाख स्पीसीज जो थे वही नोन थे, सिर्फ उतने के बारे में जाना गया यहाँ पे। आगे है हायरार्की ऑफ क्लासिफिकेशन, यानी कि यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है कि जो लेवल है उसका, हायरार्की का मतलब होता है लेवल। तो लेवल में यहाँ पर, अ, जो किस तरह से यानी कि लोअर से हायर लेवल में हमें अगर जाएँगे तो यहाँ पे हायरार्की ऑफ क्लासिफिकेशन को कुछ इस तरह से बोला गया। सबसे पहले आए थे एर्नस्ट हैकल, उसके बाद रॉबर्ट विटाकर और कार्ल वोस। ये साइंटिस्ट थे, उन्होंने ट्राई किया क्लासिफाई करने का ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स को ब्रॉड कैटेगरीज में, जिसमें कि विटाकर ने क्या किया, प्रपोज किया पाँच किंगडम सिस्टम का, जो कि बहुत ज्यादा यूज किया गया। उन्होंने इस किंगडम में इंक्लूड किया मोने, इनका नाम दिया मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटी और एनिमील, एनिमेलिया। कार्ल वोस इन्होंने डिवाइड किया मोनेरा को यहाँ पर आर्के बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया, इन दो अलग-अलग, अलग-अलग पार्ट में से क्लासिफाई किया। आगे फर्दर जो क्लासिफिकेशन हुआ है तो फर्दर क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। यहाँ पे फर्दर क्लासिफिकेशन जो किया गया वहाँ पर फर्दर क्लासिफिकेशन किया, किया गया है by the naming on sub groups at the various level as given. So यहाँ पर किया गया किंगडम, फिर फाइलम डिवीजन, फिर क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस और फिर स्पीसीज। अब किंगडम यहाँ पर Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया, ये किंगडम बना, यानी पाँच किंगडम में क्लासिफाई किया गया। अब आके देखते हैं किंगडम प्रोटिस्टा को, एक एक करके हम सारे किंगडम को देखेंगे। तो किंगडम प्रोटिस्टा को देख लेते हैं। किंगडम प्रोटिस्टा यहाँ पर जो कि एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स है यहाँ पे, और इसके जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं ये पूरे यूनिसेल यानी एक सेल के बने हुए थे। इनके पास क्या था, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस था और सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट थे। और ये या तो ऑटोट्रॉपिक, मे बी ऑटोट्रॉपिक और heterotrophic. Some of these organisms have, यहाँ पर क्या उनमें क्या था, appendages like cilia and flagella for movement. इनके मूवमेंट के लिए इनमें फ्लैजेला और सीलिया भी था, यानी कि छोटे hairy structure. And they reproduce both sexual और असेक्सुअल मेथड से, दोनों तरह से ये रिप्रोड्यूस करते थे। Diatomic protozoans are few examples of these. Now next is हमारा जो नेक्स्ट कैटेगरी था क्लासिफिकेशन का, उसे देख लेते हैं। किंगडम प्लांटी।
किंगडम प्लांटी को देखेंगे यहाँ पे, तो किंगडम प्लांटी ये थे multicellular. Kingdom Plantae they are multicellular eukaryotic organisms. So ये मल्टीसेलुलर यूकैरियोट थे और this kingdom includes all the plants species. They are autotrophic and prepare their own food. They are further classified into five major division. Further इनको पाँच मेजर डिवीजन में इनको क्लासिफाई किया जाता है। वो मेजर डिवीजन क्या है, चलिए हम इसको देख लेते हैं। सो, पहला डिवीजन था थैलोफाइटा। थैलोफाइटा यहाँ पर है जिसमें डिवाइड किया गया है। तो Thallophyta body of the organisms is not differentiated into organs, mainly aquatic found in marine and fresh water. ये पाया गया मेनली एक्वेटिक एनिमल थे और मैराइन और फ्रेश वाटर में पाए गए। टिश्यू जो होते थे वो कंडक्शन करते हैं मटेरियल फॉर मैकेनिकल स्ट्रेंथ, यहाँ पर जो है इनकी वो एब्सेंट होती है। दे आर कवर्ड बाय, यहाँ पर ये म्यूकिलस से कवर्ड होते हैं। ये रिप्रोड्यूस करते हैं बाय द वेजिटेटिव और असेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तीनों ही तरीके से। Algae are the example of this division. तो ये जो देख रहे हो अलगी जो है इसका एग्जाम्पल है डिवीजन का, किसका, थैलोफाइटा का। थैलोफाइटा के बाद आगे बारी ब्रायोफाइटा की। तो ब्रायोफाइटा में सो ब्रायोफाइटा को देख लेते हैं। सो यहाँ पे जो प्लांट बॉडी थी that is differentiated into leaf, roots and stem like structure. जैसे कि आप देखो प्लांट की जो बॉडी है वो डिफरेंशिएटेड है लीफ, रूट और स्टेम लाइक स्ट्रक्चर में। स्पेशल कंडक्टिंग टिश्यू जो है वहाँ पर प्रेजेंट नहीं होते थे और ये जाने जाते थे एम्फीबियन ऑफ प्लांट्स किंगडम। और ये रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, तो वेजिटेटिव करते हैं, असेक्सुअल और सेक्सुअल तीनों तरह से। ये इनका जो एग्जाम्पल है जैसे फ्यूनेरिया है, एंथोसेरोस है और Marchantia are few examples of these kind. Next is Pteridophyta. Pteridophyta को देखेंगे। सो प्लांट बॉडी यहाँ पे डिफरेंशिएट हो, डिफरेंशिएटेड होती है into leaf, stem and roots. They are also have conductive tissue. All the above discussed plant types doesn't bear seeds, instead they bear spores. They are also known as cryptogams. अब स्पोर्स यानी कि छिद्र, आप जैसे देखेंगे ये ना छेद होते हैं छोटे छोटे, उसमें छिद्रनुमा होती है। And they require water for the purpose of reproduction. And fern, Adiantum and Selaginella are the few examples of these. Next is डिवीजन जिम्नोस्पर्म्स। तो जिम्नोस्पर्म्स को देखते हैं, ये, अ, जिम्नोस्पर्म्स क्या करते थे, ये बियर करते थे, करते हैं naked seeds, mean seeds are not enclosed in the fruits. तो इनके जो सीड्स होते हैं ये नेकेड, देखो इस तरह से आप देखोगे इसे नुकीले सीड्स, जैसे कोकोनट का आपने देखा होगा जिम्नोस्पर्म्स का, तो इनके जो सीड होते हैं ना वो नेकेड होते थे और वो perennial evergreen trees having woody trunk, so they bear cones in which seeds are placed. इनमें जो, अ, ऐसे कोन जो अवेलेबल होते हैं इसी में इनके सीड्स होते हैं, जैसे कि आपने कोकोनट ट्री भी इसके एग्जाम्पल है। अब ऐसे देखोगे यहाँ पर तो सी-, सिकोइना और, अ, ये जो, अ, है is the largest tree found in earth, जिसकी जो लेंथ है 125 मीटर्स है, वो एक एग्जाम्पल है। और दूसरे एग्जाम्पल है जैसे पाइनस है, साइकस है, ये सारे इसके एग्जाम्पल हैं इस तरह की ट्री के। Now phylum Porifera. So these animals bear small holes on their body surface. They are aquatic and sedentary, means non-motile. तो ये जो होते हैं या तो पानी, ये पानी में भी रहते हैं और सेडेंट्री में भी रहते हैं यानी और नॉन मोटाइल होते हैं। They have cellular level of body design. इनमें टिश्यूज नहीं होते, तो ये सेलुलर लेवल इनकी बॉडी डिजाइन होती है पॉरीफेरा की। और ये बियर करते हैं hard external skeleton and have a canal system for the distribution of food and gases. Spongilla और साइकोन जो है इसके एग्जाम्पल हैं। Next is phylum Coelenterata. So Coelenterata के बारे में जानते हैं। So these are the aquatic animals have tissue level body design. इसके पहले हमने जो देखा वो सेलुलर लेवल था, और ये जो होता है इसका टिश्यू लेवल, अ, जो होती है इनकी बॉडी डिजाइन होती है, और इनकी जो बॉडी कैविटी होती है जिसे यहाँ पे कोलम कहते हैं, सो नेम्ड एज कॉलेंट्रेटा। चूंकि इसका नाम कोलम होता है, अ, इस, इनकी बॉडी कैविटी का, सो इसे कॉलेंट्रेटा कहते हैं। ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है कोलम यहाँ पर। दे मे बी सॉलिटरी और कॉलोनियल, तो या तो वो सॉलिटरी भी होती है और कॉलोनियल भी होती है। They have special stinging cell called cnidoblasts, also known as cnidaria. और इसके जो एग्जाम्पल हैं जैसे हाइड्रा, ओबेलिया और फिजेलिया, इसके जो है थोड़े एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है फाइलम नेमाटोडा। सो नेमाटोडा ये एनिमल जो होते हैं वो शो करते हैं bilateral symmetry and are triploblastic. So mean have three germ layers. They are cylindrical in shape, they have pseudocoelom, they have tissue level of body design, they are mainly parasitic in nutrition. Ascaris और व्यूचेरिया इसके एग्जाम्पल हैं। अब यहाँ पर देखो ध्यान से कि ये जो होता है इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। और जो बाइलेट्रिकल सिमेट्री होती है, मतलब, अ, सिमेट्री बायलेट्रिकल होने का मतलब है आप उसको बीचों बीच इन्हें कट करके सिमेट्री इनकी पाई जा सकती है। और थ्री जर्म लेयर्स होते हैं। इनकी बॉडी जो है सिलेंड्रिकल शेप की होती है, स्यूडोसोलियम होता है यानी कि पार्शियली होता है, फिफ्टी फिफ्टी जिसे बोलते हैं वो यहाँ पर होता है। नेक्स्ट इज यहाँ पर देखते हो इनका ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, they have cylindrical in shape, have true body cavity, organ system level of body design is found. Body divided into small segment called annuli. So phylum is also known as, known as Annelida. So they found in both land and water. Earthworm and leech are the examples. Phylum Arthropoda. Phylum Arthropoda को देखेंगे अब यहाँ पे हम लोग। तो फाइलम आर्थ्रोपोडा में these animals show bilateral symmetry and are triploblastic, mean have three germ layers. They have a true body cavity which is blood filled. And organ system levels of body here, organ system level of body design is found. Open circulatory system is found in these animals. और जो लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स होते हैं वो इसी ग्रुप के होते हैं। इनके जो होते हैं जॉइंट लेग्स होते हैं और इसके एग्जाम्पल है कॉकरोच, हाउस फ्लाई, बटरफ्लाई, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट है फाइलम मोलस्का। अब इनकी बॉडी जो होती है, बॉडी कैविटी वो बहुत रिड्यूस होती है, बॉडी कैविटी हाईली रिड्यूस होती है और ये एनिमल शो करते हैं यहाँ पर बायलैटरल सिमेट्री, सिमेट्री और ये भी ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। मीन इनके थ्री जर्म लेयर्स होते हैं और ये, आ, they also have open circulatory system. इनका जो सिस्टम होता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। They have kidney like structure for excretion और they highly muscular foot, uh, is used for movement. और एग्जाम्पल है इसके, अ, पाइला और चिटोन इसके एग्जाम्पल है। अगला है फाइलम मोलस्का के बाद फाइलम एकिनोडर्मिटा। सो यहाँ पर इनके स्पाइनी स्किन होते हैं ऑर्गेनिज्म के and they are free living animals found only in marine water. सिर्फ समुद्री पानी में ये पाए जाते हैं और ये भी ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। इनकी जो they have true body cavity and they have a tube system for the purpose of movement. और ये शो करते हैं हाई पावर ऑफ रीजनरेशन, मतलब ये इनकी बॉडी कहीं से भी कट जाती है तो ये वापस से जनरेट हो जाती है। स्टारफिश, सी अर्चिन, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं।
Next is phylum Protochordata. So Protochordata में यह एनिमल शो करते हैं बायलैटरल सिमेट्री और इनकी जो ये होती है triploblastic means three germ layers होते हैं and they have cylindrical shape and have a true body cavity. They also have a notochord at any stage of life which provides surface for the attachment of muscles and provide support. और एग्जाम्पल है इसके एम्फीबियस और बेलेंग्लोस, बेलेंग्लोस। तो आप स्ट्रक्चर में देख रहे हो किस तरह से इनकी जो है अटैच होती है, इनका सरफेस जो होता है अटैचमेंट और मसल्स होते हैं जो इन्हें सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट है वर्टिब्रेट्स। सो फाइलम वर्टिब्रेट्स को देख लेते हैं। फाइलम वर्टिब्रेट्स जो होते हैं इनके they have notochord at any stage of life. They have a dorsal nerve cord and they are triploblastic. They have paired gill pouch. They have true body cavity and they included, uh, includes class in a Pisces, Amphibia, Reptilia और Aves and Mammalia. इन सारे क्लासेस में इन्हें हम रखते हैं। अब इनके एग्जाम्पल है जैसे फिश है, रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, एम्फीबियंस हैं और मैमल्स हैं। तो फिश जो है होता है वो पीसेस की कैटेगरी में आता है और एम्फीबियन में यहाँ पर आ, आ, जैसे कि फ्रॉग है वो एम्फीबियन में आएगा, रेप्टाइल में आपका स्नेक आता है और एव्स में बर्ड्स आते हैं और मैमेलिया में यानी कि कोई भी मैमल्स है वो मैमेलिया में आता है। So class Pisces, class Pisces यानी कि जो जितने भी तरह के अक्वेटिक यहाँ पर found in fresh and marine water, इनकी जो स्किन होती है कवर होती है by the scales of plates and have gills for respiration. कई तरह की जो फिशेस होती है सब इसी के अंदर आती है, पीसेस ग्रुप में आती है। They have two chambered heart and are cold blooded. Skeleton is made up of either cartilage और ऑफ बोन्स। स्कोलियोडोन, लेबियो, रो, रोहिटा, ये सारी जो है ना इसकी प्रजाति आती है, मतलब कितने भी जितनी भी सारी मछलियां आती है वो इसी कैटेगरी में आती है। Next is Amphibia. So Amphibia category को देखेंगे। Amphibia they are animals with uncovered skin which helps in gas exchange. तो इनके जो बॉडी होती है वो अनकवर्ड होती है, स्किन जो है ऊपरी स्किन इसके नहीं होते, जिससे कि इनमें इनको गैस एक्सचेंज करने में हेल्प मिलती है। इनके जो होते हैं हार्ट वो थ्री चैम्बर्ड में बटे होते हैं और ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं और ये, अ, पाए जाते हैं पानी और, अ, लैंड दोनों में, वाटर में भी लैंड में भी। एंड ये जो होते हैं वो एग लेइंग होते हैं, विदाउट एनी हार्ड शेल, मतलब इनके जो एग होते हैं उनमें कोई हार्ड शेल नहीं होता है, सॉफ्ट होते हैं। और इसके एग्जांपल जैसे फ्रॉग है, सैलामेंडर्स है, यहाँ पे आप जितने भी देख रहे हो टोड है, न्यूट है, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं।
So next is Reptilia. So Reptilia को देखेंगे यहाँ पे रेप्टिलिया में क्या क्या आता है। तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि जो रेप्टिलिया होगा वहाँ पे क्या होगा कि इनकी जो बॉडी होगी वो, वो रेप्टाइल्स ही कैटेगरी की होगी। ये, ये जो होते हैं दोनों तरह के होते हैं, टेरेस्ट्रियल होते हैं और एक्वेटिक भी होते हैं। तो आ, यहाँ पर they are terrestrial as well as aquatic. Skin जो होती है कवर्ड होती है बाय स्केल्स की and they are cold blooded animals, mostly having जो होते हैं इसके तीन चैम्बर में इसके भी हर्ट बटे होते हैं। सिर्फ क्रोकोडाइल इसमें से एक्सेप्शन है क्योंकि क्रोकोडाइल का चैम्बर्ड हर्ट नहीं होता एंड उसके सिर्फ, अ, जो क्रोकोडाइल होते हैं उसके चार चैम्बर्स होते हैं और बाकी सभी जो होते हैं, इसलिए क्रोकोडाइल एक्सेप्शन है, बाकी थ्री चैम्बर्ड होते हैं। और वो जो होते हैं उनके एक कवर होते हैं हार्ड शेल के द्वारा और ये ब्रीथ करते हैं थ्रू द लंग्स। स्नेक इसके एग्जाम्पल है स्नेक, टर्टॉइज, एलिगेटर्स, जितने भी देख रहे हो सारे इसके एग्जाम्पल है। लिजार्ड ये भी इसके एग्जाम्पल है। Now here they have four chambers in heart and warm blooded. So अगली हमारी कैटेगरी है एव्स की। सो, इनके जो होते हैं हार्ट वो फोर चैम्बर्ड होते हैं और ये वार्म ब्लडेड होते हैं और ये ब्रीथ करते हैं थ्रू द लंग्स। जितने भी बर्ड्स आते हैं, जितने भी बर्ड्स हैं, सम बर्ड्स, जितने भी आपके आपने देखा होगा अपने आँगन में, आ, वो सारे इसी के एग्जाम इसी के अंदर आते हैं, इस कैटेगरी के अंदर। एंड जो वो जो होते हैं जनरली एग लेज करते हैं और कवर्ड होते हैं, जिनके एग हार्ड सेल से, उनकी जो बॉडी होती है कवर होती है फेदर्स से और they are very good flyers, बहुत अच्छा ये उड़ते हैं और उनके जो होती है कोई टीथ नहीं होती और and, and bear beak and claws, उनके जो बियर और क्लॉज होते हैं इसी से ये अपना खाना खाते हैं। जितने भी तरह के बर्ड हैं सभी इसके अंदर आते हैं, यानी ईव्स कैटेगरी में आते हैं, सारे इसी के एग्जाम्पल्स हैं। So next is class Mammalia. Mammalia के बारे में जानेंगे, यानी कि मैमल्स। ये जो होते हैं फोर चैम्बर्ड हार्ट होते हैं और वार्म ब्लडेड होते हैं। ये ब्रीथ करते हैं थ्रू द लंग्स। इनकी मैमरी ग्लैंड्स होती हैं for the production of milk, जो इनकी फीमेल होती हैं उनमें मैमरी ग्लैंड्स होते हैं और इनके बॉडी में हेयर्स होते हैं, नेल्स होते हैं। सो ये स्वेट भी करते हैं और ऑयल ग्लैंड्स भी इनमें मौजूद होते हैं और ये बर्थ करते हैं यंग वंस का, यानी ये एग नहीं ले करते, ये डायरेक्ट यंग वंस देते हैं। एक्सेप्ट यहाँ पर जो एक्सेप्शन है वो प्लेटिपस है और एकिडना है, ये दो एग्जाम्पल हैं जो नहीं करते ऐसा। और all the milk producing animals including humans, तो ह्यूमंस भी इसी कैटेगरी में आते हैं, मैमेलिया में ही ह्यूमंस भी आ जाते हैं।
So our next category is, our next category is so need for nomenclature. So आप देखोगे यहाँ पर ये जो कैटेगरीज है, अब, uh, to solve the problem of many names for any organism in different area such as, uh, lady finger, जैसे आपने सुना होगा, uh, भिंडी के बारे में, is known by bhindi, gumbo is, uh, in different country. So अलग एक चीज को कई तरह के नामों से बुलाया जाता है, जैसे हमारे यहाँ आप लेडीज फिंगर को भिंडी बोलते हो, दूसरी कंट्री में उसे गुम्बो कहते हैं। तो ऐसे ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कंफ्यूजन होता है और इन कंफ्यूजन की वजह से ही इनके कॉमन नेम्स दिए गए सम ऑर्गेनिजम्स के, जैसे कि सिल्वर फिश, कटल फिश, ये एग्जाम्पल है आर्थ्रोपोड्स और, अ, मोलस्कस के respectively. So but the names produce confusion that they belongs to class Pisces. So दोनों इसी क्लास के अंदर आते हैं, लेकिन नेम्स में इसके कंफ्यूजन होती है, तो इस वजह से इनका नॉमेनक्लेचर किया गया। So how to write scientific names. अब साइंटिफिक नाम लिखने का आधार क्या बना, तो, तो जितनी भी, अ, चूँकि हर कंट्री में अलग-अलग नाम से बुलाने में इसे, इसमें कंफ्यूजन क्रिएट होने लगा, जिस वजह से इनके साइंटिफिक नाम दिए गए। अब साइंटिफिक नाम देने के पीछे जो किस तरह से किस आधार पे बेसिस पे दिया गया, तो कैरोलस लीनियस थे जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया system of providing the unique names of each organism. अब ये यूनिक नेम देने का जो इनका जो, अ, बेसिस था, उन्होंने कुछ रूल बनाए। अब रूल्स क्या थे, ये रूल्स आपको बिल्कुल याद रखने हैं। इनके जो नेम है, so name should be in Latin language. तो पहला टर्म था कि जो नेम्स होंगे इनके लैटिन लैंग्वेज में होंगे, और नेम ऑफ जीनस जो है इनका सब जो पहले, अ, पहले इनका जीनस का नाम लिखा जाएगा विथ कैपिटल लेटर्स। तो कैपिटल लेटर में और ब्लॉक लेटर्स में इनके जीनस के नाम लिखे जाएँगे। उसके बाद उनकी स्पीसीज का नाम लिखा जाएगा स्मॉल लेटर में। और, अ, साइंटिफिक नेम, अ, को कुछ इस तरह से लिखा गया, italics when the printed and should be underlined separately when hand written. So जैसे कि एग्जांपल देख लो आप यहाँ पर कि ह्यूमंस के लिए नाम दिया गया होमो सेपियंस, लायन के लिए पैंथेरा लियो। तो पहला वाला जो नाम है यानी कि होमो जो है ये क्या है, जीनस नाम है जो कैपिटल लेटर में लिखा गया है, और बाद में जो स्मॉल लेटर में लिखे गए वो स्पीसीज है। इसी तरह से पैंथेरा और लियो। सो ये इस तरह से इनकी कैटेगरी करी गई। सो नाउ आई थिंक आपको लेसन अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, मैं इसके क्वेश्चन आंसर कराऊँगी। So that's all for today. I think you understood this lesson very well. अगर कोई भी डाउट रह गया तो आप इस कमेंट करके आप इस लेसन के बारे में पूछ सकते हो। जो भी डाउट हो मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। At last we will meet soon in our next video, next topic, जिसमें हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। Till then, goodbye, take care, thanks for watching.